दोस्तों आपने कभी किसी को खून के लिए इधर उधर भागते देखा है कभी इस ब्लड बैंक में कभी उस ब्लड बैंक में या फिर किसी व्यक्ति की नीड हो जब उसको ब्लड चाहिए होता है तो उसकी आपने कभी हालत देखिये कि उसको कैसा फील होता होगा दोस्तों एक बार की बात है मैं एक medical college में job करता था तब मुझे पता भी नहीं होता था कि blood donation कहते किसको है और blood donation का क्या फायदा होता है हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो तब जब मेरी वहाँ duty थी तो अचानक से एक employee आया और उसने कहा कि ऐसे ऐसे यहींपे medical college में किसी को blood की need है तो क्या आप दे देंगे तो मुझे पता भी नहीं था कि होता क्या है तो मैंने ऐसे ही जाने जाने बोल दिया कि हाँ चलो मैं दे दूंगा और वहाँ गए तो वहाँ पे जो blood bank था वहाँ पे blood दिया और मैं वापिस आ गया तो मुझे पता भी नहीं चला कि ऐसा कुछ मतलब हुआ कि मैंने blood दिया और मुझे कुछ feel हुआ वह ऐसा कुछ भी feel नहीं हुआ और उसके बाद जब भी मुझा लगता कहीं पता लगता कि blood donation camp है तो मैं automatic अपने आप ही चला जाता क्योंकि हम अपने जीवन में किसी को पैसे से मदद ना कर सके किसी को अपने समय से मदद ना कर सके लेकिन कोई ऐसी चीज़ जो हमारी जीवन में मतलब व्यर्थ ही चली जानी है अगर हम उसका यह समझे कि सदूप योग नहीं करेंगे क्योंकि यह दुबारा से फिर दुबारा से बन जाता है आसानी से किसी को कोई दिक्कत नहीं आती है लेकिन जिनको इस चीज़ की जरूरत होती है उनको वैल्यू का पता होता है कि जब बलड की नीड होती है तो किस तरह से भागना पड़ता है किस तरह से जीवन में ऐसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है तो आज बलड डोनर डे है जून 14 और मैं भी जा रहा हूं बलड डोनेट करने आज और आपसे भी यही रिक्वेस्ट करूँगा जिनको भी जो हेल्थ किसी को इशू नहीं है जो स्वस्थ है जिसको किसी भी तरह का दर नहीं लगता कि बलड डोनेट करने से क्या हो जाएगा अगर आपको लगता भी है तो इस दर से दूर हटिए और प्रियास करिए कि आप बलड डोनेट कर पाएं आज के दिन और किसी को थोड़ा सा अपने जीवन का अंश उस रूप में दे पाएं जो आपका कभी ना कभी वियर्थ ही चले जाना है मैंने देखा बहुत सारे लोग बलड की तो क्या ही बात करें अपने बोडी के सभी पार्ट को दान कर देते हैं क्योंकि उनको पता है जब जीवन चला जाएगा खतम हो जाएगा तो उसके बाद इसका क्या किया जाएगा कुछ भी नहीं खतम हो जाएगा तो जला दिया जाएगा दबा दिया जाएगा जैसे जैसे परंपराएं होती है हमारी तो इसका सदूपयोग करें किसी के काम आए ये चीज तो यही गुजारिश है कि आप जरूर जाएं और परियास करें आज बलड डोनेट करने का थेंक्यू सो मच